बाल धोने के कितने दिनों के बाद आपको पति के संपर्क में जाना चाहिए जिससे कि आप उसी महीने प्रेग्नेंट हो पाएँ। तो आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, सारे बारे में डिस्कशन करेंगे, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि हर लोगों के अलग अलग नियम होते हैं, कुछ कानून होते हैं। कुछ लोग मंगलवार को बाल नहीं धोते हैं, कुछ लोग थर्सडे को बाल नहीं धोते हैं और कुछ लोग शुक्रवार को बाल नहीं धोते हैं। जो पीरियड्स का बाल जब धोते हैं, जो महिलाएं होती हैं, खास करके हिंदू धर्म में बहुत सारे नियम होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग डिपेंड करता है कि आपने बाल जनरली कब धोए। लेकिन जनरल केसेस में एक से लेके पाँचवें दिन तक आपका पीरियड आता है। जैसे कि आपको आज ब्लीडिंग स्टार्ट हुई तो आज आपको पाँच दिन तक नियमतः ऐसा माना जाता है कि पाँचवें दिन आपको हेयर वॉश करना चाहिए। लेकिन हेयर वॉश कभी-कभी डिले भी हो सकती है क्योंकि वो डे उनके हिसाब से नहीं होता है। या तो थर्सडे आ गया, या तो शुक्रवार हो गए, या तो कुछ बुधवार हो गए, उस हिसाब से महिलाएं उस दिन को बाल नहीं धो पाती हैं। लेकिन बाल धोने का सिर्फ एक ही मकसद ये होता है कि आप पूरी तरह से रजोनिवृत्त हो गए हैं। रजस्वला परिचर्या की अगर मैं बात करूं, जिसमें आयुर्वेद में ये बताया जाता है कि आपका जब भी पीरियड आता है तो पीरियड के समय से लेके आपका जब तक पीरियड ओवर ना हो जाए तब तक आपको हेयर वॉश नहीं करना चाहिए। एक बहुत बड़ा नियम है क्योंकि इस टाइम पे जब महिलाएं बाल धोती हैं तो उनको एक दो महीने के अंदर नहीं बल्कि लॉन्ग टर्म पे बहुत लंबा असर उनके रिप्रोडक्टिव अंगों में पड़ता है, उनकी फर्टिलिटी के ऊपर पड़ता है, उनके प्रेग्नेंट होने के चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं। क्योंकि जब आप अपने हार्मोन को डिस्टर्ब कर रहे होते हैं हेयर वॉश करके, जैसे मान लीजिए कि पहले दूसरे दिन अगर आपने बाल धो लिया, लेकिन उस टाइम पे बॉडी की तासीर को गर्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब अगर आपकी ब्लीडिंग का फ्लो होता है तो अचानक से जब अगर आप ब्लीडिंग के फ्लो को डिस्टर्ब करते हैं, आप जो नेचुरल जो वेग होती है, चाहे वो यूरिन की वेग हो, मेंस्ट्रुएशन यानी कि पीरियड का ब्लड का फ्लो हो, या आपके जो मेल के सेल्स होते हैं उनके फ्लो, अगर किसी भी चीज़ में अगर आप डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हैं तो एक दो महीने में फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन लॉन्ग टर्म पे आपका शरीर आपको थोड़ा सा उसमें कम रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। जैसे कि Pregnancy के लिए अगर ट्राई कर रहे हैं तो आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं। एक साइंटिफिक रीज़न ये भी होती है कि जब भी अगर आप बाल धोते हैं तो बालों यानी कि सर के नीचे आपके पिट्यूटरी ग्लैंड होता है, यहाँ पर वहीं से सारे हार्मोन रेगुलेट होते हैं। लेकिन जब अगर आप हेयर वॉश करते हैं तुरंत तो आप अपनी बॉडी की तासीर को ठंडा कर रहे होते हैं। जब बॉडी की तासीर ठंडी होगी, सडन हार्मोन का बदलाव होगा, तो कई बार बहुत सारी महिलाओं के पीरियड्स तेज़ हो जाते हैं, उनका फ्लो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। कुछ कुछ महिलाओं के पीरियड साइकिल बहुत कम होते आते हैं, यानी कि जनरल केसेस में उनको तीन से चार दिन तक के पीरियड साइकिल आना चाहिए था, जो कि रेगुलर उनका आता है, लेकिन एक से दो दिन ही उनका फ्लो होता है। यानी कि कभी भी अगर आप नेचुरल किसी भी चीज़ों में, अगर उसके वेग में, उसकी स्पीड में, उसकी एक टाइमिंग होती है किसी भी चीज़ को अगर आप क्रिएट कर रहे हैं एक डिस्टर्बेंस, तो वो उसका असर लॉन्ग टर्म पे आपको दिखाई देता है। तो हेयर वॉश कब करना चाहिए उसके ऊपर सेपरेटली मैंने वीडियो बनाया हुआ है, और हेयर वॉश ट्रिक का कैसे इस्तेमाल करना है प्रेग्नेंट होने के लिए, उसके लिए एंड स्क्रीन पे एक वीडियो की लिंक ड्रॉप करूंगी, जो कि आपको पीरियड के बीसवें दिन के बाद से नहीं करना है। लेकिन रजस्वला परिचर्या एक सब्जेक्ट होती है, एक टॉपिक होता है जिसमें कि कंप्लीट ये बताया जाता है कि जो रजस्वला स्त्रियां होती हैं उनको पीरियड के दौरान पे हेयर वॉश नहीं करना चाहिए। अब रही जहां तक हिंदू धर्म की बात, बहुत सारे नियम जैसे मैंने बताया कि किसी डे को लोग बाल नहीं धोते हैं तो वो आगे खिंच जाती है, लेकिन जनरल केसेस में कहने का सिर्फ यही मतलब होता है बायोलॉजिकली कि आपको एक से लेके जो आपका पांचवा दिन होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके मेंस्ट्रुएशन के फ्लो को लेके। उसी समय आपके पीरियड का फ्लो पता चलता है। आपका फ्लो अगर अच्छा है, ब्राइट कलर का अगर खुल के पीरियड आ रहा है, इसका मतलब कि आपका ओव्यूलेशन भी सही समय पे होता होगा, आपकी साइकिल बिल्कुल नियमित है। क्योंकि एक से लेके पाँच दिन तक के पीरियड साइकिल आना आपके लिए बहुत ज़्यादा सही होता है। अगर कम पीरियड आते हैं, एक से दो दिन वाले पीरियड आ रहे हैं या आठ नौ दिन वाले पीरियड आ रहे हैं, तो वो दोनों ही केसेस ख़राब हैं। लेकिन अगर चार से पाँच दिन का नॉर्मल अगर आपका साइकिल चल रहा है और जिसमें आपको नॉर्मल क्रैम्पिंग भी होती है, पेट में दर्द भी होती है, फ्लो भी अच्छा जाता है, इसका मतलब कि आप पूरी तरह से हेल्दी हैं। आपको ये बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए कि मुझे पेट दर्द हो रहा है तो मुझे कुछ बीमारी हो गई, दर्द हो रहा है, तकलीफ़ हो रही है। तो अगर आपको तकलीफ़ बिल्कुल सहनीय है, अगर आप सह रहे हैं, चार घंटे का पेन हो रहा है, फिर दो तीन घंटे आप रिलैक्स हैं, फिर चार घंटे का दर्द हो गया, अगर इस तरह के क्रैम्प आपको मतलब इंटरवल पे आ रहे हैं जो कि नॉर्मल है, आप सह पा रहे हैं, तो आपका पीरियड का फ्लो बिल्कुल ठीक है। लेकिन अगर आपको पीरियड का फ्लो बहुत कम है, पेट दर्द भी बहुत ज़्यादा है और इतना ज़्यादा दर्द है, इतना ज़्यादा फ्लो है जिसकी कोई हद नहीं, जिसकी कोई सीमा नहीं, आप दर्द से परेशान होते हैं, तो ऐसे केस में अपने गायनी डॉक्टर से मिलने की आवश्यकता है। अब रहा मेन बड़ा सवाल कि प्रेग्नेंट होने के लिए आपको कब हेयर वॉश करना चाहिए। तो जैसा मैंने आपको बताया कि एक से लेके पांचवा दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। पांचवें दिन के बाद से जब अगर आपका फ्लो बंद हो जाता है तो आप उस टाइम पे भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपकी शॉर्ट साइकिल है, मान लीजिए कि आपको 25 से 26 दिन के अंदर पीरियड आ जाते हैं या उससे कम ड्यूरेशन में पीरियड आ जाते हैं, तो आपको अर्ली ओव्यूलेशन होने के चांसेस बनते हैं। तो जब पीरियड बिल्कुल ख़त्म हो गया, आपने बाल धो लिया और उसके बाद से ही आप ट्राई कर सकते हैं, और अगर आपका अर्ली ओव्यूलेशन होता होगा तो उसी महीने गर्भधारण हो जाएगा। लेकिन अगर जनरल केसेस की बात की जाए जहां पर 28 से 30 दिन, 32 दिन की पीरियड साइकिल चल रही है, तो ऐसे केस में आपको 13, 14, 15वें दिन ये आपके लिए हाईली फर्टाइल होते हैं, यानी कि बाल धोने के एक हफ्ते के बाद ही आपको ट्राई करना चाहिए। लेकिन मैं आपको यही रिकमेंड करूंगी कि सेफर साइड के लिए अगर आप बहुत ज़्यादा इच्छुक है प्रेग्नेंट होने के लिए, तो आपको पहले 10 दिन से लेके 20वें दिन तक ऑल्टरनेट बेसिस पे आपको ट्राई ज़रूर करना चाहिए।
उससे जो मेल के सेल्स हैं उनकी गुणवत्ता भी अच्छी बनी रहेगी और आप जब भी रिलेशन प्लान करेंगे तो जिस दिन भी आपके शरीर से अंडा रिलीज होगा, मेल के सेल्स प्रेजेंट होंगे, तो उसी समय आपकी फर्टिलाइजेशन का काम शुरू हो जाएगा और होपफुली आपको इसी महीने गर्भधारण भी हो जाए। तो आपको ये सारी बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। लेकिन वहीं पर अगर आपका पीरियड साइकिल लंबा चलता है, बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन पे पीरियड आते हैं, जैसे 35 दिन 40 दिन पे भी पीरियड आते हैं, तो आपने अगर हेयर वॉश कर भी लिया, पाँचवें दिन छठवें दिन अगर हेयर वॉश कर भी लेते हैं तो आप रिलेशन में रहते हैं तो वहाँ पर आपकी Pregnancy नहीं रुकेगी, क्योंकि ओवरी से अंडा रिलीज ही नहीं हुआ है। आपके अंडे निकलने का जो समय होगा वो 15 से 20वें दिन के बाद ही होगा। तो आपको उन ड्यूरेशन को ट्रैक करना है ताकि जब पूरा आपका मेंस्ट्रुएशन साइकिल है उसके बीच के पॉइंट को आपको देखना है और 4-5 दिन पहले से लेके 4-5 दिन के बाद तक भी आपको रिलेशन प्लान करना चाहिए, ताकि सेफर साइड के लिए कभी भी अगर अंडा निकले और आपकी ओवरी से तो वो झट से फर्टिलाइज हो जाए और इसी महीने आपका गर्भधारण हो जाए। होपफुली आपको सारी बातें मैंने क्लियर बता दी हैं। और बहुत सारे लोग हेयर वॉश ट्रिक से भी कंफ्यूज होते हैं कि हेयर वॉश ट्रिक क्या है। तो हेयर वॉश ट्रिक जानने के लिए एंड स्क्रीन पे एक वीडियो ड्रॉप कर रही हूँ जो कि पीरियड के 20वें दिन के बाद से आपको नहीं करना है। उसमें फर्टिलाइजेशन का महत्व नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ इम्प्लांटेशन को ट्रैक किया जाता है। इम्प्लांटेशन में कुछ ऐसे मिस्टेक्स होते हैं, कुछ ऐसी छोटी मोटी गलतियां होती हैं, उसको अगर आप ध्यान में रखते हैं तो एक महीने के अंदर भी गर्भधारण आप कर सकते हैं। तो एंड स्क्रीन पे दी हुई जो लिंक है उसको ज़रूर क्लिक करिएगा। और मैं आपसे यही रिकमेंड करूंगी कि अगर आपकी Pregnancy हो गई है, अगर आपको conceive हो गया है तो आप twins my world care channel देखें। और अगर आपकी डिलीवरी हो गई है, बच्चा घर में आ गया है, तो twins my world baby care आपके लिए हेल्पफुल होगा। Thank you so much for watching twins my world.